सभी सिंह राशि के भाई बहनों का सादर अभिवादन। आज हम समझने जा रहे हैं केतु के द्वारा कौन से कार्य हमारे सिद्ध होने वाले हैं, कौन से वो कार्य हैं जो हमारे जीवन में हम चाहते तो हैं परंतु किसी कारण से यदि अवरोध की स्थिति उत्पन्न हो रही है, कैसे ये केतु देवता अब प्रभावी हो रहे हैं आपके जीवन को विशेष शुभता की स्थिति पर ले जाने के लिए। समझते हैं क्रम बाय क्रम होना क्या है और आप उस उपाय को जरूर कीजिएगा जो केतु के द्वारा आपको एक सफलता के शीर्ष मुकाम तक आपको पहुंचा जाएगा। ध्यान देंगे, आपके अपने सिंह राशि से ठीक दूसरे भाव पर केतु देव विद्यमान है। ये जो द्वितीय भाव है ये स्थान माना गया है धन त्रिकोण का स्थान माना गया है और इस स्थान पर धर्म त्रिकोण अर्थात धर्म के स्वामी, धर्म भाव के अधिपति हमारे केतु देव विराजमान हैं। माना जाए तो ये स्थान इतना महत्वपूर्ण स्थान है जहां पर केतु विराजमान है। केतु के हाथ में एक धर्म की ध्वजा है, अर्थात एक फतह की ध्वजा है, एक जीत का ध्वजा हमारे पास है। किस क्षेत्र में? द्वितीय भाव। द्वितीय भाव किस चीज का होता है इसे समझिए, अर्थात वहां पर आपको धर्म की ध्वजा अर्थात एक जीत आपको सुनिश्चित करा पाने का सामर्थ्य यदि कोई ग्रह रखते हैं वो है हमारे केतु देव। ये स्थान है हमारे धन का स्थान, हमारे पैसों का स्थान, हमारे संचित जमा पूंजी का स्थान है जहां पर केतु देव विद्यमान है। तो अब क्या ये केतु देवता हमको सफलता के उस मुकाम तक ले जाएंगे? क्या हमको हमारे हिसाब से वो धार्मिक आर्थिक रूप से जो हम प्रगति चाहते हैं उस प्रगति को हमें दिला पाएंगे? ध्यान रखिएगा, केतु को कहा गया है एक ब्रेकर के रूप में माना जाता है। केतु जहां पर उपस्थित होते हैं वहां हमें एक ब्रेक लगने की संभावना है, कोई ना कोई रुकावट जरूर आता है। इसमें यह कदापि आपको नहीं सोचना है कि केतु हमारे जीवन में बाधा कारक है, हमको ब्रेक लगा रहा है, बल्कि आप ऐसा सोचिए कि कि राहु के पास ऊपरी हिस्सा है, केतु के पास सिर्फ और सिर्फ इनके पास हाथ और पैर है, दिल है। और इसी के अनुसार ये जब कोई गलत कार्य होने वाला होता है या कुछ परेशानियां आने वाली होती हैं, यही केतु हमारा हाथ पकड़ लेते हैं और कहते हैं रुक जाओ, अभी समय अनुकूल नहीं है, सामने बाधा है, परेशानी है। एक बच्चा कैसे होता है, एक बच्चा बार बार यदि आग के पास जाता है, आग के पास जब जाता है वो बच्चा तो उसकी माँ उसे रोक लेती है, बार बार खींच करके लाती है। उस बच्चे को ये लगता है कि मुझे माँ प्रताड़ित कर रही है, लेकिन वास्तव में कहा जाए तो वो उसे जलने से बचा लेती है। ठीक इसी प्रकार से केतु आपके द्वितीय भाव पर है। कोई बड़े आर्थिक रूप से हम यदि परेशान हैं या कोई आर्थिक हम कार्य करना चाहते हैं उसमें हम कोई बेहतर विकल्प नहीं ढूंढ पा रहे हैं, अर्थात कोई रुकने का साहस आपको दिला पा रहे हैं, यही है केतु देव। इसका मतलब कोई बाधा, कोई परेशानी है, रुक जाइए। अब इसी बात को थोड़ा सा और मजेदार बनाते हैं, जैसे कि आज देवगुरु बृहस्पति का ट्रांजिट ठीक आपके भाग्य भाव पर चल रहा है और देखा जाए तो ये देवगुरु बृहस्पति आपके अपने योग कारक हैं। अब यहां से गिना जाए तो एक दो तीन चार पाँच छः, गुरु से केतु का जो प्रभाव है वो छठे भाव पर है और केतु से गिना जाए तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, अष्टम भाव पर देवगुरु बृहस्पति विराजमान है।
ज्योतिष में इस कॉम्बिनेशन को, इस योग को षडाष्टक योग कहा जाता है, जो बहुत उत्तम नहीं होता, जिससे कारण से हमें आर्थिक परेशानी, हमारे कौटुंबिक जीवन में परेशानी और साथ ही साथ कोई ना कोई बाधा हमारे साथ चलते रहता है। लेकिन एक अच्छी स्थिति ये आने वाली है एक मई दो हज़ार चौबीस को। ये दिन होगा जिस दिन देवगुरु बृहस्पति अपने अब आपके नवम भाव को छोड़ करके ये वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जो कि आपके सिंह राशि से ठीक दसम भाव पर इनका ट्रांजिट हो जाएगा। अब जब गुरुदेव यहाँ आ जाते हैं, आपके दसम भाव पर आ जाएंगे, इनकी जो दृष्टि पड़ेगी, पंचम दृष्टि, वो आपके धन भाव पर पड़ेगी, जिसके कारण से केतु यदि कहीं पर ब्रेकर लगा भी रहे हैं षडाष्टक योग के कारण, अब वो खुल जाएंगे। अर्थात खुल करके आपको धन या मान सम्मान, प्रतिष्ठा, कौटुंबिक जीवन से बाधा से मुक्ति, ये सब दिला पाते हैं। कारण ये होगा कि केतु को गुरु का साथ मिल गया, और गुरु कौन है? तो गुरु हमारे भाग्य के सूचक माने गए हैं, हमारे भाग्य के प्रतीक माने गए हैं देवगुरु बृहस्पति को। जब यही किस्मत का साथ केतु को मिल जाएगा, क्योंकि केतु के पास शरीर नहीं है, ध्यान रखिएगा, इसको गुरु का साथ मिल जाएगा, अर्थात जीवन में एक नई प्रगति का अवसर पूरे के पूरे मई दो हज़ार पच्चीस तक आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि केतु देव महाराज इतने लंबे समय तक आपके धन भाव पर रहेंगे। अब इवेंट होगा क्या, इसे समझिए। एक मई जो चौबीस का समय होगा, उस समय से हमारे आर्थिक लक्ष्य को हम प्राप्त कर पाएंगे। यदि धन की जमा पूंजी हम नहीं कर पा रहे हैं, हमारे धन खर्च हो जा रहे हैं, कुछ पैसे संचित नहीं हो पा रहे हैं, यहाँ पर धन संचय होगी। बैंक से जुड़े हुए कोई कार्य हैं अटक रहे हैं, कोई काम नहीं बन पा रहे हैं, वहाँ पर कार्य बनेगा। कौटुंबिक जीवन में कोई बाधा बनी हुई है, कोई अशांति का माहौल आप फेस कर रहे हैं, वहाँ पर एक शांति कायम होगा। केतु देव विद्यमान है। अब देखा जाए तो केतु के पास कोई विशेष इनके पास दृष्टियां नहीं होती, क्योंकि ऊपर का भाग तो है नहीं भाई, तो अब दृष्टि कहां से रहे। हमने कहा इनके पास हाथ है, पैर है और इनके पास दिल है, और इसी कारण से ये जो केतु देव महाराज हैं वो निर्वृत्त मार्ग के हैं, इन्हें निर्वृत्त पसंद है। ये एक सन्यासी, एक वैरागी कैसा होता है? एक सन्यासी के लिए कोई सांसारिक भौतिक सुख सुविधाओं से कोई मतलब नहीं होता। इस कारण से ये द्वितीय भाव पर आए हैं। आपके मन में भी ये आ सकता है भाई पैसे अपने जगह चलो ठीक है, लेकिन यदि मुझे पद प्रतिष्ठा पोजीशन मिल जाए, यदि मुझे सम्मान मिल जाए, यही मेरे लिए बहुत है। और शायद इसी कारण से आप इस समय पर सबसे ज़्यादा जो सम्मान और मान प्रतिष्ठा के आप भूखे रहेंगे। दूसरी तरफ से समझिए इस केतु को। केतु मान लेते हैं कि चलिए केतु हमें निर्वृत्ति मार्ग पर अग्रसित करते हैं, लेकिन ये कलयुग है और सभी युगों को हमारे ग्रह अच्छे तरह से जानते हैं, और इसी कारण से हमारे कलयुग में धन और के बिना कुछ भी कार्य संभव नहीं है। धन त्रिकोण पर उपस्थित है, धन भाव पर है, कैसे आपको धन नहीं देंगे भाई? ध्वजा कब लहराएगा? जब मैं इस भाव को जीत गया तभी तो ध्वजा लहराएगा। इसका मतलब ये भाव आपका जागृत होकर के रहेगा और आपके जीवन में धन से संबंधित, परिवार से संबंधित और कोई परेशानी कैरियर से जुड़ा हुआ भी यदि आप फेस कर पा रहे हैं, ये केतुदेव वहां पर बेहतर निकल विकल्प निकाल करके आपके जीवन में प्रेषित जरूर करा पाएंगे।
ध्यान दीजिएगा, इस केतु को सबसे अधिक प्रभावी बनाने के लिए हमारे वंशानुगत जो कुल देवी अथवा देवता की आराधना की जाती है उसकी पूजा जरूर कीजिएगा। वहां से आपको एक बेहतर विकल्प निकल करके आने वाला है। जो हमारे घर के कुल देवी या देवता होते हैं उनका संबंध इस केतु से होता है। जो हमारे पूर्वज होते हैं, जो हमारे पितृगण होते हैं, उनका संबंध इस केतु से होता है। इसीलिए अमावस्या के दिन ब्राह्मणों को भोजन कराना अथवा मंदिरों में दान करना या फिर किसी जरूरतमंद इंसान को कि आप सेवा यदि करते हैं, अपने पैसे लगाते हैं क्योंकि धन भाव पर है, तो ये केतु आपका निर्मल होता है। जब आप सेवा संबंधी कार्य करते हैं, किसी पूजा पाठ इत्यादि में आप रत रहेंगे, ये केतु आपका ऑलरेडी स्ट्रांग रहेगा, अर्थात ये पॉजिटिव इवेंट के रूप में बहुत से सुख संपदा दिला सकते हैं। ध्यान रखिएगा, ये एक जड़ है, इसलिए हमें जड़ पर काम करने की आवश्यकता है। हम जब कोई घर बनाते हैं तो सबसे ज़्यादा समय किसमें लगता है, सबसे ज़्यादा मेहनत किसमें लगता है? भाई वो जो हम जो जड़ में काम करते हैं, जो कॉलम डलता है, बीम डलता है, उसमें सबसे अधिक काम होता है। इसी कारण से हमें इस केतु को सदैव जागृत कर रखना पड़ेगा। और जब घर बन जाता है तो दिखता कौन है भाई? वो घर की एक वो महल है या वो घर है, वो हमें प्रदर्शित होता है। इसी प्रकार से राहु जो है ऊपरी हिस्सा है, केतु नीचे का हिस्सा है। केतु ही हमारे वास्तविक कार्य को सिद्ध कर सकता है। इन उपायों को जरूर कीजिएगा। इसके बाद माना जाता है भगवान श्री गणेश की पूजा। जो भगवान गणेश की जिन पर सवारी होती है वो है मूसक जी महाराज। तो इसलिए मूसक को हम जोड़ते हैं केतु देव महाराज से। जब भगवान श्री गणेश की पूजा करते हैं, भगवान श्री गणनायक का हमें आशीर्वाद तो मिल ही जाता है, साथ ही साथ केतु देव महाराज की कृपा भी हमें प्राप्त हो जाती है। ऐसा उपाय कीजिए, ये केतु देव आपके कोई भी कार्य ऐसा नहीं है जो सिद्ध नहीं कर पाएंगे। उम्मीद है आप सबने इसे समझा, आप सबने इसे जाना। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।